हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका बेयर, स्वागत कर रहा हूं दोस्तों सबका। टेंथ ऑफ जनवरी है, आज संडे है, सब फ्री थे मेरे ख्याल से, और कल से वापस से एक बार मंडे आने वाला है, मार्केट खुलने वाला है और पैसे बनाने का अपॉर्चुनिटी हमें मिलने वाला है। तो तैयार हो जाइए दोस्तों, आपके लिए लेकर के आया हूं मैं ऐसा एक शेयर जिसमें काफी अरसे बाद, एक लंबे टाइम बाद इसमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, और अगर ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो जाता है तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा उछाल हमें देखने को मिल सकता है। Cummins India लिमिटेड कंपनी का नाम है, काफी सारे लोगों के पोर्टफोलियो में स्टॉक देखने को मिलता है। स्टॉक करता क्या है कंपनी, खास करके कंपनी क्या करती है, क्या बाइंग लेवल है, सेलिंग लेवल है, फाइनेंशियल क्या है, टेक्निकल क्या है, सब कुछ एनालिसिस करने वाले हैं दोस्तों आज मैं। और ब्रेकआउट क्या है, किस तरह से इसको मैनेज करना है, वो भी चार्ट पर मैं आपको दिखाऊंगा, सारी की सारी बातें बताने वाला हूं दोस्तों। वीडियो लंबा नहीं रहेगा तो देखिएगा बिल्कुल पूरा एंड तक, बिल्कुल जल्दबाजी ना कीजिएगा इसको बीच में छोड़ने की, क्योंकि क्या है, कुछ सिनारियोज होते हैं, अगर आप बीच में उसको स्किप कर दोगे तो डिसीजन गलत हो जाएगा। शायद सही जाने की कोशिश करोगे लेकिन सिनारियोज बदलते हैं दोस्तों, तो वीडियो को एंड तक देखना जरूरी है, सारे सिचुएशन को समझना है और उसके बाद में ही अपने डिसीजन लेना है, ठीक है। अब शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो, अभी तक Subscribe नहीं किया हुआ है, तो बिल्कुल हमारे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि जब भी, भी हम लोग नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाना चाहिए। और साथ ही साथ में दोस्तों Telegram चैनल भी हम चलाते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी जुड़ सकता है, कोई चार्जेस नहीं है। काफी सारे लोग जुड़ रहे हैं दोस्तों और बिल्कुल आपको भी जुड़ना चाहिए। डेली न्यूज आते हैं यहाँ पर, वीडियोस आते हैं और अपडेट्स भी रहते हैं काफी सारे, तो आपको स्टे अपडेटेड जो चीज होती है वो यहाँ पर मिल जाएगी। अब बात को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों, बात करते हैं Cummins India लिमिटेड के बारे में। देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया कंपनी एक टाइम पर ये रह चुकी है और इसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे थे, ईपीएस भी काफी अच्छा है कंपनी का। और अगर आप इसका बिजनेस देखोगे तो बहुत बड़ा बिजनेस है, खास करके मशीनरी डेवलपमेंट में है। तो ज्यादा ओवर ओवरली बताने से बेटर मैं आपको वेबसाइट पर लेकर के चलता हूँ, अच्छी तरीके से पूरा बिजनेस समझा दूंगा। देखिए प्रोडक्ट्स में है दोस्तों, ये खास करके इंजन्स बनाते हैं, पावर जनरेटर बनाते हैं, कंपोनेंट्स बनाते हैं और न्यू पावर के जो रिसोर्सेस है उनको भी ये सर्च करते रहते हैं, जैसे बैटरी सेल्स, वो जो स्टोरेज कैपेसिटी वाले प्रोडक्ट्स होते हैं वो ये बनाते हैं। अब इसमें B S four, B S six, mining, pump engine, ये कंप्रेसर इंजन, कंस्ट्रक्शन, डिफेंस, काफी सारे सेक्टर में काम है। वैसे ही जनरेटर में आप डीजल जनरेटर देख रहे हो, प्रोड्यूसर गैस है, बायोगैस इंजन है, ये टर्न की वाला पावर जनरेटर है, पावर कमांड है और काफी सारे और भी प्रोडक्ट्स और कंट्रोल्स जो है ये लोग डेवलप करते हैं। फोटो से अंदाजा लग ही चुका होगा कि ये बड़े-बड़े जनरेटर जो है हम हमेशा देखते हैं, काफी सारे कॉम्प्लेक्सेस में लगे हुए होते हैं, बड़े-बड़े कंपनीज में लगे हुए होते हैं। तो ये बनाती है ये कंपनी, ये ओवरऑल इनका एक पोर्टफोलियो है।
अब मैं दिखाना चाहता हूं आपको एनएसई पे फ्राइडे को क्या हुआ था। देखिए फ्राइडे को लगभग साढ़े अठारह लाख शेयर का ट्रेड हुआ था, जिसमें से साढ़े पांच लाख शेयर जो है वो डिलीवर कर लिए गए थे, जो निकल के अप्रोक्स 25% आते हैं। अब अगर हम इसको टिकर टेप पे कंपेयर करने जाते हैं, एनालाइज करने जाते हैं, तो हमें एक पता चलता है कि भाई ये इंट्रिंसिक वैल्यू के ऊपर ट्रेड कर रहा है। यानी कि जैसे वॉरेन बफेट सर ने कहा कि अगर लंबी आ, सोच रखते हो तो ट्राई करो कि शेयर को इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे खरीदो, ताकि जब भी, भी वो अपने इंट्रिंसिक वैल्यू पर पहुंच जाए आप उसको बेच सकते हो। अब नीचे आकर के रिटर्न देखिएगा, एफडी से बेटर रिटर्न देता है, डिविडेंड भी बहुत अच्छा है इसका। एंट्री पॉइंट फिलहाल काफी बढ़िया है और कोई फ्लैग नहीं है, यानी कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस में फंसा हुआ नहीं है, सेबी की नजर नहीं है, तो कोई टेंशन वाला काम इसमें दिखाई नहीं देता है। अब अगर हम लोग फोरकास्ट की बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए 28 एनालिस्ट है, जिसमें से लगभग 40% है जो हमें बता रहे हैं कि हमको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। और एक छोटा सा फाइनेंशियल के ऊपर भी नजर ले लेते हैं। देखिएगा मैंने कहा था कि एक टाइम पे बहुत ही बढ़िया कंपनी थी, बट अभी क्या चल रहा है उसको भी समझ लेते हैं। रेवेन्यू ग्रोथ की अगर बात करते हैं दोस्तों, तो इंडस्ट्री का 2.3 है, जबकि इनका 1.69 है, यानी 1.7 के आसपास। तो 0.30%, 0.60% का इसमें डी ग्रोथ है। मार्केट शेयर इनका कम हो रहा है, बट अगर देखिएगा मार्केट शेयर इनका कितना कम हुआ, 11.39 से 11.36, यानी 0.3% के आसपास का शेयर जो है इनका पांच साल में कम हुआ है। अगर नेट इनकम की बात करते हैं तो यहाँ पर 9.22% का इनकम आता है, जबकि इंडस्ट्री कंपनी का जो है वो माइनस one point seven eight percent income चल रहा है फिलहाल। बैलेंस शीट की बात करें तो डेट इनके ऊपर सिर्फ six point three five percent का, जबकि इंडस्ट्री के ऊपर लगभग 30% का जो है वो डेट है। करंट रेशियो इनका बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, two two seven two one percent है और साथ ही इंडस्ट्री का one point three point five five percent दिखाई देता है। तो हालांकि चलते समय में कंपनी के ऊपर जो ग्रोथ है उसके आसार तो दिखाई दे रहे हैं, पर प्रैक्टिकली वो चीज होते हुए नहीं दिख रही है, उसके लिए टाइम लग सकता है। पांच साल में कैश फ्लो की अगर बात करते हैं दोस्तों, इंडस्ट्री के पास 7.36% है, जबकि इनके पास 7.13% है। हालात इतने भी खराब नहीं है कि आप डर जाओ और इसमें इन्वेस्टमेंट करने से पीछे हट जाओ। थोड़े बहुत आगे पीछे बातें होती रहती है और वही सीन हमें इसमें देखने को मिल रहा है। होल्डिंग की अगर हम लोग बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर देखिएगा प्रमोटर की होल्डिंग जो है वो कम हो रही है पिछले तीन क्वार्टर से, या तीन मार्च में 20.73 थी, जून में 18.56 है और सितंबर में वो बढ़कर के 18.62% हो चुकी है। माफ कीजिएगा, ये म्यूचुअल फंड की है, प्रमोटर की बात ये है 51% is a stable one. Mutual fund के भी अभी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, साथ ही साथ अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट की भी इसमें काफी अच्छी होल्डिंग जो है आप देख सकते हो बढ़ती जा रही है। साथ ही साथ फॉरेन इन्वेस्टर भी इसमें स्टेबल होते हुए कहीं ना कहीं दिखाई दे रहे हैं। तो एक चीज तो पता चल रही है दोस्तों कि इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है, बट सारे के सारे लोग जगह पर बैठे हुए हैं और कुछ ना कुछ बड़े इन्वेस्टर्स है वो बिल्कुल इसको खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। आने वाले समय में ये कंपनी शायद बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर सकती है, या फिर एक स्टेबल रिटर्न अगर आप देख रहे हो तो Cummins एक बढ़िया ऑप्शन आपके लिए बन सकता है। अब थोड़ा सा आगे जाकर के दोस्तों बात करते हैं Cummins India को मैं टिकर पे लेकर के आया हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ छोटे मोटे रेशियोज है। साढ़े सत्रह हजार करोड़ की कंपनी है, थर्टी फाइव का पी है दोस्तों कंपनी का, और वही अगर वो फेस वैल्यू देखें तो दो रुपए की निकल के आती है। यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट का आरओई है और सेवनटीन परसेंट का आरओसी है। प्रॉफिट ग्रोथ जो है दोस्तों बारह परसेंट से हो रहा है। तो एक, जैसे मैंने कहा ना, एक स्टेबल ग्रोथ वाली कंपनी अगर आप ढूंढ रहे हो तो ये बिल्कुल बेहतरीन कंपनी है। बुक वैल्यू 150 के आसपास चल रहा है। अगर हम लोग इसको रेशियो से निकाल करके जो है वो इसके कैश फ्लो की तरफ जंप करते हैं तो आपको दिखाई देगा नेट कैश फ्लो इसमें minus twenty five point forty one दिखाई दे रहा है फिलहाल, जो forty four percent, forty four point three one हुआ करता था। तो भी आने वाले समय में इसमें कैश कहाँ गया अगर ये आप जानना चाहते हो तो इसका एक लूप होल है कि टिकर के आपको, टिकर पे आपको पता नहीं चलेगा। इसके लिए आपको सोर्स ढूंढना पड़ेगा कि कहाँ आप इसको जो एक्चुअली कर सकते हो, देख सकते हो। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अभी यहाँ पर चार्ट पे आप देख सकते हो मैंने कुछ लाइंस खींची हुई है। यहाँ पर इंडिकेटर में आपको वॉल्यूम, एमएसीडी और आरएसआई हमेशा की तरह दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पर लास्ट इंडिकेटर फ्राइडे की बात करें तो देखिएगा लगभग दो मिलियन का वॉल्यूम यहाँ पर ट्रेड हुआ है, जो नीचे यानी सेल की तरफ आते हुए दिख रहा है। सेलर एक्टिवेटेड थे। आप देख सकते हो ये ऑरेंज लाइन जो है ये ब्रेकआउट वाली लाइन है जो हमें क्रॉस कर रही है लगभग जनवरी यानी एक साल पहले का, और उससे भी आगे अगर जाए तो 2019 का एक अगस्त का प्राइस है यहाँ पर, उसको ब्रेक करते हुए हमें दिखाई दे रहा है। और ये सक्सेसफुल ब्रेक करने के बाद वापस एक बार छोटा सा रिवर्सल जो है वो हमें दिखाई दिया इस बार। यहाँ पर कल सुबह अगर ये रिवर्सल हो जाता है, पुल बैक हो जाता है दोस्तों, तो यहाँ पर खरीदारी करनी है। टारगेट रहेगा 700 का या 710 के आसपास का। और अगर ये पुल करने के बाद या फिर अगर ये नीचे आता है तो बिल्कुल हमें इसमें को हाथ नहीं लगाना है जब तक ये रेड लाइन को टच करके वापस बाउंस नहीं होता है। अगर ये रेड को टच करके वापस से बाउंस हो जाता है तो हमें इसमें खरीदारी करनी है। दो मौके यहाँ पर दोस्तों, एक तो कल अगर ये ग्रीन दिखा दे तो इमीडिएटली खरीदना है 700 के टारगेट के लिए, या फिर अगर गिर जाता है तो वेट करना है, वहां पर एक दूसरा मौका मिलेगा हमें लगभग 560 570 के आसपास।
वहां पर से एक बार अगर पुल बैक हो जाता है तो वहां पर हमें खरीदारी करनी है और वो भी लगभग 710 के आसपास के लिए ही रहेगी। अगर यहाँ पे आप देख सकते हो एमएसीडी की बात करें तो एमएसीडी जो है वो ऊपर ही है अभी और पुल करने की पूरी कोशिश होगी कल। प्राइस को अगर देख रहे हो तो प्राइस में हल्का सा करेक्शन दिख रहा है। अगर ये कल सुबह करेक्शन कंटिन्यू रहता है तो बिल्कुल ये शेयर नीचे आएगा और अगर ये रिवर्ट करके ओवर प्राइस जोन में निकलने की कोशिश करता है तो हमारा जो टारगेट है दोस्तों वो पक्का है 710 का। तो बिल्कुल बने रहिएगा इस शेयर में। और अगर ऐसे वीडियोस आप और भी देखने चाहते हो तो हमारे चैनल को Subscribe करना पड़ेगा, बाजू वाले जो घंटे का आइकन है उसको क्लिक करना पड़ेगा और साथ ही साथ Telegram से जुड़ना पड़ेगा ताकि हमेशा जब भी हम लोग कोई वीडियो अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप बिल्कुल ऐसे वीडियोस मिस ना करें। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।